आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। थर्ड वेव नहीं आएगी, बिल्कुल नहीं आएगी। थर्ड वेव नहीं आई, हम बच गए। भारत में पंद्रह से सोलह हजार केसेस आ रहे हैं, काफी कम केसेस हैं, वेरी गुड। लेकिन क्या COVID-19 खत्म हो गया? नहीं। ये बहुत अच्छी बात है। पहली बात अपने आप को बधाई दीजिए कि हमने 100 करोड़, भारत पहला देश बन गया है जिसने 100 करोड़ वैक्सीन लगा दी है। ये अपने आप में ही बहुत बड़ी उपलब्धि है। 100 करोड़ वैक्सीन लगाना दोस्तों मजाक नहीं है। हमारी वैक्सीनेशन ड्राइव 16 जनवरी को शुरू हुई और यहाँ पे आके खत्म हो रही है। खत्म क्या, अभी तो और लगनी बाकी है ना। 30% फुल्ली वैक्सीनेट हो गए, दोनों डोजेज लग चुकी हैं। लेकिन वैक्सीन कितने समय तक काम करेगी, अभी तो हमारे पास जो है हमको वही लेना पड़ेगा, लेकिन वैक्सीन कितने समय तक काम करेगी इसका कोई डेटा नहीं है। हो सकता है एक साल के अंदर अंदर वैक्सीन के जो एंटीबॉडीज हैं वो कम बने, न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज। तो हमको करना क्या है? हमको करना यह है कि हमको कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर फॉलो करना है। लेकिन दोस्तों अभी COVID-19 केसेस फिर से बढ़ते जा रहे हैं और ये चिंता की बात है। Russia, ब्रिटेन, China, ये तीनों जगह केसेस बढ़ रहे हैं और ये अच्छा नहीं है। भारत में अभी केसेस नहीं बढ़ रहे हैं। केसेस बढ़ने का मतलब यह है कि नए वेरिएंट्स आएंगे, हमको और ज्यादा मुसीबत झेलनी पड़ सकती है, दोबारा हम लॉकडाउन में जा सकते हैं। तो जहां हमको लगा कि सब कुछ बढ़िया है वहां दिक्कतें शुरू हो सकती हैं। इसीलिए अभी भी मास्क लगा के घूमें, भीड़ भाड़ वाली जगह पे जा रहे हैं तो मास्क लगा के जरूर घूमें। मैं नैनीताल आ रहा हूं दोस्तों, ट्यूसडे वेंसडे को मैं नैनीताल में रहूंगा, तो आप इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं, नहीं तो आप मुझे मेल कर सकते हैं StudyGlows 12 पे। तो जैसे वर्ल्ड इकोनॉमीज जो हैं COVID-19 पैंडेमिक से अब सब रिकवर हो रहा है, लेकिन जो डेडली वायरस है, जो COVID-19 है, वो कुछ देशों में फिर से आ रहा है। अब आप ये देखिए कि डब्ल्यू एच ओ ने बताया है कि UK में लगभग दो लाख तिरासी हजार सात सौ छप्पन नए केसेस आए, चौदह परसेंट इंक्रीज हुआ है। Russia में दो लाख सत्रह हजार तीन सौ बाईस नए केसेस, पंद्रह परसेंट इंक्रीज। दोस्तों सैटरडे को नहीं, अ, परसों 22 तारीख को ब्रिटेन में पचास हजार केसेस आए एक दिन में, हाईएस्ट, समझ रहे हो। यूरोपियन रीजन में 7% का इंक्रीज देखने को मिल रहा है जो नए वीकली केसेस हैं। डेथ्स भी इंक्रीज हो रही हैं, 1 लाख पे लगभग 2 लोग मर रहे हैं। तो वही है कि जुलाई 17 जुलाई के बाद UK ने पहली बार पचास हजार कोविड केसेस रिकॉर्ड किए। आप देखिए डेल्टा जो है that is the dominant variant, A Y dot four dot two delta sub lineage, इसको डेल्टा प्लस बोला जाता है। इसी की ही वजह से बहुत सारे केसेस आ रहे हैं, ये तो पता ही है आपको। UK से ही तो ये वेरिएंट निकला है ना, South African variant, Indian variant, Brazil variant और ब्रिटेन वेरिएंट। भाई खतरनाक है ये, बहुत तेजी से फैल रहे हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि वैक्सीनेशन चल रहा है और पूरी दुनिया में वैक्सीनेशन बहुत ही जोरों से चल रहा है। कुछ देशों में तो, जैसे ब्रिटेन में तो सबसे पहले शुरू हुआ था, तो यहां पे भी 70 टू 80% लोग वैक्सीनेट हो गए, लेकिन still they are getting infected with this.
China में भी केसेस आ रहे हैं। China में ज्यादा ट्रांसपेरेंसी है नहीं तो हम China का ज्यादा बता नहीं सकते, लेकिन China कोविड केसेस बढ़ रहे हैं तो उसने फ्लाइट्स भी कैंसिल कर दी है। अभी आपको पता ही है कि ब्रिटेन ने भारत पे जबरदस्त भेदभाव किया था, कि ब्रिटेन ने भारत को ये बोला था ना कि यार देखो ऐसा तो है कि आप तो नहीं आ सकते, आना होगा तो क्वारंटीन होना पड़ेगा। उसने और देशों के लिए नहीं किया और बदले में भारत ने भी सेम रेसिप्रोकेट कर दिया। तब ब्रिटेन ने फिर उसके बाद बोला कि अच्छा ठीक है आप आओ, क्योंकि यहाँ पे वैक्सीन का सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आप क्यों क्वारंटीन होंगे, या तो आप आरटीपीसीआर टेस्ट करवा के आओ बहत्तर घंटे पहले, नहीं तो आप दोनों डोजेस लगी हो, एक डोजेस भी लगी हो तो भी आपका काम चल जाएगा। तो अब दोस्तों ये ग्लोबल है, China से कोविड निकला और उसके बाद पूरी दुनिया किसने बैंड बजा दी, ये इतनी तेजी से फैला, देखते ही देखते सब कुछ खो गया पिछले फरवरी से। और अच्छा अभी क्या है, अभी फिर से ये ग्लोबल हो रहा है, हमको फ्लाइट्स को कैंसिल करना पड़ेगा, हमको बैन लगाना पड़ेगा, वरना तो दिक्कत हो जाएगी ना, वरना फिर वहां से यहां पे केसेस आएंगे। तो China ने भी फ्लाइट्स को कैंसिल किया है। China में भी वुहान और बाकी जगह भी केसेस ज्यादा देखने को मिले हैं। China ने मास टेस्टिंग जो है वो शुरू कर दी है। और जैसा कि मैंने बताया तो ये भी है कि ये वायरस आया कहां से, वायरस आया कहां से, वायरस तो China से ही आया, लेकिन कैसे आया, China इन्वेस्टिगेशन को भी रोक रहा है। तो वही चीज है, अब स्कूल्स को भी बंद कर दिया गया है। अब यहां पे सवाल यह है कि क्या COVID-19 दोबारा भारत को हिट करेगा, क्योंकि China, Russia और UK में जो केसेस आ रहे हैं वो खतरनाक है। तो यही चीज है, हमने एक लाख मतलब हम एक करोड़, सौ करोड़ वैक्सीनेशन मार्क को पार कर गए हैं, लेकिन खतरा अभी टला नहीं है। तो China में भी केसेस आ रहे हैं, Russia में भी केसेस आ रहे हैं, UK में, ये तीन जगह पे ज्यादा केसेस आ रहे हैं। ये देख सकते हैं आप, China में इतने केसेस वैसे है ही नहीं, ठीक है, ये अक्टूबर चौबीस तक का आंकड़ा है, ज्यादा ही है, लेकिन जैसा कि मैंने बताया China में ट्रांसपेरेंसी नहीं है। Russia में पेड हॉलीडे दिया गया कि भाई छुट्टियों पे जाओ, बाहर मत निकलो। ये हफ्ता खत्म होते होते by the end of this week और अगला जो शुरू होगा हम पीक नंबर पे आ जाएंगे, इसीलिए आप शांत रहो, बिल्कुल दूर जाओ। व्लादिमीर पुतिन ने भी यही बोला है कि भाई हम पेड हॉलीडे देंगे जो तीस अक्टूबर से सात नवंबर तक मॉस्को में चलेगा। मतलब आप छुट्टी पे जाइए, इससे अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता। एक हफ्ते की छुट्टी और आपको सैलरी भी मिलती रहेगी। यूक्रेन में चौबीस घंटे में पांच सौ छियालीस मौतें हुई हैं। सिंगापुर में भी केसेस जो है वो बढ़ रहे हैं। एशिया की अगर बात करें तो सिंगापुर में केसेस बढ़ रहे हैं, साढ़े तीन हजार के करीब COVID-19 केसेस रिपोर्ट हुए। टोटल टैली एक लाख बासठ हजार। अब बताइए सिंगापुर में खाली एक लाख बासठ हजार है और China बोल रहा है कि खाली छियानवे हजार अभी तक आए। दोस्तों मुझे लगता है कि China में सबसे ज्यादा केसेस होंगे दुनिया भर में, ये बता नहीं रहे।
डब्ल्यू एच ओ क्या कह रहा है? डब्ल्यू एच ओ बोल रहा है कि भाई देखो, देशों ने COVID-19 रिस्ट्रिक्शंस को ईज किया है, अब आप कहीं पे भी जा सकते हो। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ठंड आ रही है और ये खतरनाक है क्योंकि जब ठंड आती है तो वायरस जो है वो थोड़ा तेजी से फैलेगा। तो जैसे जैसे Society खुल रही है वैसे वैसे देश जो हैं उनको कोविड का खतरा उनके ऊपर जो है वो मंडरा रहा है। अब बात यह है कि क्या भारत में भी इंपैक्ट होगा? क्या भारत में भी, देखिए भारत में इंपैक्ट हो सकता है क्योंकि भारत में COVID-19 खत्म नहीं हुआ है। अच्छी बात यह कि हम वैक्सीनेट हो गए, लेकिन वैक्सीनेट आपको 100% प्रोटेक्शन नहीं देता है। भारत को थोड़ा सा ध्यान से चलना पड़ेगा। जहां पे केसेस ज्यादा आ रहे हैं वहां पे कर्ब करने की जरूरत है। उनकी फ्लाइट्स को बैन करिए, उनके लोगों की टेस्टिंग बढ़ाइए और उनको क्वारंटीन करिए। ये चीज है। हर दिन अभी भी आप समझिए कि 2,20,000 के करीब लोग इन्फेक्ट हो रहे हैं और 3,000 लोग तो मर ही रहे हैं। यूरोप में 7% का इंक्रीज देखने को मिला है, यूक्रेन में, रोमानिया में भी लोगों की मौतें हो रही हैं और हम अभी तक सेकेंड वेव, अ, भूले नहीं है। अब डब्ल्यू एच ओ ने मैंने बताया ना कि कोविड रिस्ट्रिक्शंस को बोला है कि भाई ये कोविड रिस्ट्रिक्शंस की वजह से ये हो रहा है। अब इसको कंट्रोल कैसे किया जाए? अगेन कंट्रोल आप कैसे करेंगे? तो वैक्सीनेट करो, वैक्सीन सबको लगाओ। दूसरा हर्ड इम्यूनिटी, लेकिन हर्ड इम्यूनिटी वही है ना कि इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि अगर केसेस बढ़ेंगे तो नए नए वेरिएंट आएंगे और जैसे जैसे वेरि-, नए नए वेरिएंट आएंगे वो और ज्यादा इन्फेक्ट करते जाएंगे, तो आप बचे हुए कैसे? तो फिलहाल खबर यही है कि केसेस जो है वो ज्यादा आते जा रहे हैं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। इधर से सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।